हेलो नमस्कार, मैं सतपाल पांचाल स्वागत करता हूं आपका हमारे यूट्यूब चैनल में और आप देख रहे हैं digital computer institute. आज की इस वीडियो में हम आपको powerpoint के अंदर View Tab के बारे में जानकारी देंगे, View Tab का यूज़ कैसे किया जाता है। इससे पहले की वीडियो में हमने powerpoint की तकरीबन सभी टैब को क्लियर किया हुआ है और यदि आपने किसी भी टैब से संबंधित कोई जानकारी लेनी है तो डिस्क्रिप्शन में जाके आप किसी भी टैब से संबंधित कोई भी वीडियो आप देख सकते हो। तो इस वीडियो में हम आपको View Tab के बारे में समझाएंगे, View Tab के बारे में बताएंगे। चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं। स्लाइड मैं आपको बता देता हूँ, जैसे हमारे पास ये कोई स्लाइड है, मैं आपको एक ब्लैंक स्लाइड खोल के दिखा देता हूँ, सॉरी बनी बनाई स्लाइड। तो हमारे पास एक स्लाइड है, कोई भी स्लाइड हो सकती है किसी भी प्रकार की, जैसे कि ये है। अब इसको हमने View Tab में एक्सप्लेन करेंगे आपको कि किस प्रकार View Tab में आप इसका यूज़ करोगे। देखो, व्यू का मतलब होता है देखना, दिखाना, कि आप अपने जो भी डॉक्यूमेंट आपने स्लाइड बनाई है उसको आप कैसे देखना चाहते हो, ठीक है। तो View Tab पे जैसे हम क्लिक करते हैं, पहले मैं यहाँ पर थोड़ी सी जानकारी दे दूँ आपको। View Tab के अंदर है हमारा प्रेजेंटेशन व्यू है, यहाँ पर आपका मास्टर व्यू है, show and hide, zoom, grey scale colour, window और मैक्रो, ठीक है। इसमें मैं आपको जो जानकारी दूंगा, प्रेजेंटेशन व्यू, मास्टर स्लाइड जो या मास्टर व्यू होता है, इसके लिए एक अलग से वीडियो बनेगी इनके ऊपर, ये क्योंकि इसमें टैब खुलती हैं अलग अलग। View sorry show and hide, zoom, grey scale और विंडो के बारे में जानकारी दूंगा और मैक्रो की एक अलग से वीडियो बनेगी, ठीक है। तो हम यहाँ पर आपको बताएंगे प्रेजेंटेशन व्यू। प्रेजेंटेशन व्यू में सबसे पहला ऑप्शन है नॉर्मल। नॉर्मल का मतलब ये है कि आप द्वारा बनाई गई जो प्रेजेंटेशन आप नॉर्मल व्यू में देखना चाहते हो वो ऑलरेडी बाय डिफ़ॉल्ट नॉर्मल में होती है। यदि हम आउटलाइन पे क्लिक करते हैं, नेक्स्ट जो लेआउट हमारा वो आउटलाइन है, तो जैसे हम आउटलाइन पे क्लिक करेंगे तो हमारी जो स्लाइड का कंटेंट है वो साइड में हमें इस प्रकार शो होने लग जाएगा, ठीक है। जो भी हमारी स्लाइड का कंटेंट था वो इस प्रकार हमें साइड में ऐसे शो होने लग जाएगा, दिखने लग जाएगा, ठीक है। अगर यहाँ पर आप कोई कट करना चाहते हो, जैसे मैंने यहाँ पर क्लिक किया तो यहाँ पर कुछ लिखना है तो वो ऑटोमेटिकली वहाँ पर लिखा जाएगा, वहाँ पर आपको ले जाएगा। जैसे सॉफ्ट कॉपी हो गया आपका यहाँ पर, ठीक है। कीबोर्ड पे मैं क्लिक करूँगा तो कीबोर्ड पे चला गया हमारा।
ठीक है, तो यहाँ पर आप व्यू कर सकते हो अपने डॉक्यूमेंट को। यदि आपने नॉर्मल करना है तो नॉर्मल ऐसे आ, कर सकते हो। यह है स्लाइड सोर्टर। नेक्स्ट हमारे पास स्लाइड सोर्टर पे हम क्लिक करते हैं तो इसका मतलब ये होता है कि आप द्वारा बनाई गई जितनी भी स्लाइड होंगी, यानी इस प्रेजेंटेशन के अंदर जितनी भी स्लाइड होंगी वो सारी छोटे रूप में आपको यहाँ पर दिखाई देंगी। तो ये स्लाइड सोर्टर है, नॉर्मल पे क्लिक करते हैं। नेक्स्ट है नोट पेज। नोट पेज का मतलब ये है कि आप प्रत्येक स्लाइड को कोई नोट देना चाहते हो। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर ऊपर आपकी स्लाइड खुलेगी और नीचे आपका यहाँ पर नोट, अगर आप उसके बारे में देखा दिखाना चाहते हो कुछ तो आप दिखा सकते हो। ठीक है, तो हमारा ये नोट लेआउट है। यदि आप इसको नॉर्मल में कन्वर्ट करना चाहते हो तो नॉर्मल पे क्लिक करो, आपका नॉर्मल हो जाएगा। नेक्स्ट है रीडिंग या व्यू लेआउट या फुल स्क्रीन भी बोल सकते हो आप इसको। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे तो आपका कंटेंट जो एक तरह से फुल स्क्रीन पे चला जाएगा। आप यहाँ से, जहाँ मेरा माउस है, आप यहाँ से आप आगे पीछे इसको कर सकते हो। यदि आपने यहाँ से बाहर जाना है तो आपको राइट क्लिक करना पड़ेगा। राइट क्लिक करने के बाद यहाँ पर नीचे एंड नाउ या एंड शो पे क्लिक करोगे तो आप बाहर जा सकते हो। तो ये आपके व्यू थे जिसमें आपका normal, outline, slide sorter, note और रीडिंग ये हो चुका है। वेरी सिंपल है। यदि हम मास्टर व्यू पे आते हैं, ठीक है, तो मास्टर व्यू पे जैसे मैं क्लिक करूंगा तो देखना भी आप एक अपने आप आपको ये अलग से टैब पे ले जाएगा। ठीक है, तो इस वीडियो में मैं आपको ये अलग अलग टैब आपको नहीं क्लिक कर पाऊंगा। मास्टर स्लाइड्स या मास्टर टैब के लिए एक अलग से वीडियो बनेगी जो कि आपको एक या दो दिन में डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो यहाँ से आप क्लोज कर सकते हो आपको। मास्टर लेआउट जो है आपके अलग अलग हैं, मैं आपको एक बार दिखा भी दूँ। जैसे आपका स्लाइड मास्टर है, हैंडआउट मास्टर है और नोट मास्टर है, इसकी अलग टैब है और इसकी अलग टैब खुलेगी। हर एक मास्टर की जो लेआउट की है अलग टैब ओपन होती है। तो इन तीनों टैब के बारे में आपको जानकारी देंगे अनदर वीडियो में। तो यहाँ पर नेक्स्ट हम बढ़ते हैं। तो नेक्स्ट हमारा वेरी सिंपल शो, यानी यहाँ से आप शो एंड हाइड करते हो। रूलर है, रूलर आपका यहाँ पर शो एंड हाइड हो जाएगा। ग्रिड ग्रिड लाइन है, जैसे ग्राफ टाइप में आप कुछ दिखाना चाहते हो तो ऐसे ही आपका ग्रिड लाइन ऑन ऑफ हो जाएगा। नेक्स्ट है यहाँ पर गाइड्स होती हैं, यानी आप गाइडलाइंस अगर आप लेना चाहो तो गाइड्स होती हैं, जैसे ये आ गई आपकी गाइड, इनको आप आगे पीछे कर सकते हो। इनके द्वारा आप है ना अलाइनमेंट सेट करते हो आपके कंटेंट का। ठीक है, तो आप हाइड्स एंड शो कर सकते हो इन गाइड्स को, यहाँ से चली गई आगे। ठीक है, ऐसे होता है। नेक्स्ट है नोट। यहाँ पर आपको नोट दिखाई दे रहा होगा। देखो नोट का मतलब ये है, यहाँ पर एक नोट आता है। ठीक है, अगर आप इसको कोई नोट देना चाहते हो तो आप यहाँ पर नोट दे सकते हो इस स्लाइड को। ठीक है, अगर आपने इसको नोट को हाइड करना तो आप ऐसे क्लिक करो, वो नोट हाइड हो जाएगा। यहाँ पर आपने ध्यान देना, यहाँ पर एक नोट ओपन हो जाता है और इस पर क्लिक करोगे हाइड हो जाता है।
यानी हाइड एंड शो है ये। नेक्स्ट है जूम, आपको पता होगा यदि आप जूम कराना चाहते हो और हंड्रेड पे जूम कराओगे तो इतना बड़ा होगा, तो आपको पता ही होगा कि जूम क्या होता है। टू हंड्रेड पे करोगे तो यहाँ से कर सकते हो आप, और यदि फिट विंडो करोगे तो ऐसे आप क्लिक करोगे तो फिट विंडो हो सकता है। या आप यहाँ भी देख सकते हो, यहाँ भी आपका जूम होता है, आप इसको यहाँ से कम ज़्यादा कर सकते हो। नेक्स्ट है हमारा कलर एंड ग्रे स्केल का। इसका मतलब ये है कि जो भी आपने प्रेजेंटेशन बनाई है उसको आप किसी ग्रे स्केल या अनदर कलर में कन्वर्ट करना चाहते हो। अनदर कलर तो कुछ ऐसा नहीं आएगा इसमें, सिर्फ ब्लैक एंड वाइट या ग्रे स्केल में आपका कन्वर्ट होता है। कैसे, मान लो ये स्लाइड है आपकी और आपने इसको ब्लैक एंड वाइट में देखना है कैसी दिखेगी, तो या तो ब्लैक एंड वाइट पे क्लिक कर दो या ग्रे स्केल पे क्लिक कर दो, ठीक है। तो जैसे मैं इस पर क्लिक करूँगा तो ये ब्लैक एंड वाइट में कन्वर्ट हो चुकी है सारी स्लाइड, सॉरी ये नहीं, सभी स्लाइड हमारी ब्लैक एंड वाइट में कन्वर्ट हो चुकी होंगी। बैक टू कलर, यदि आप इसमें कलर लेना चाहते हो तो बैक टू कलर पे आप क्लिक करो तो ये बैक टू कलर में आपकी कन्वर्ट हो जाएगी। दोबारा फिर देखते हैं, ग्रे स्केल, एक है ब्लैक एंड वाइट और एक है ग्रे स्केल। ग्रे स्केल पे क्लिक करोगे तो भी कुछ कुछ ऐसे ही होता है, ब्लैक एंड वाइट की तरह ही होता है ग्रे स्केल भी। तो ये आपका ब्लैक एंड वाइट नहीं है, ये ग्रे स्केल है, same to same black and white की तरह ही होता है। तो यहाँ पर आप बैक टू कलर करोगे तो बैक टू कलर आपकी चली जाएगी, ठीक है। तो यहाँ से आप ग्रे स्केल या ब्लैक एंड वाइट या कलर में आप इसको कन्वर्ट कर सकते हो अपनी बनाई गई प्रेजेंटेशन को। नेक्स्ट हमारे पास विंडो है। विंडो का यूज़ क्या होता है, डुप्लीकेट विंडो क्रिएट करने के लिए यूज़ किया जाता है। यदि आप चाहते हो कि इसी स्लाइड की डुप्लीकेट विंडो क्रिएट हो तो आप यहाँ से उस ऑप्शन का यूज़ कर सकते हो। मैं अभी आपको दिखाता हूँ, यहाँ पर पीपीटी वन लिखा हुआ है, अगर आप ध्यान दोगे, मैं जूम कर देता हूँ, आपको थोड़ा दिखाई देगा। तो यहाँ पर एक्सेल एक्सेलनेट पीपीटी वन लिखा हुआ है, ठीक है। और हमने अब जैसे ही मैं यहाँ पर क्लिक करूँगा तो यहाँ पर एक रेसो में एक देखो, यहाँ तो ठीक लिखा गया, यहाँ पर रेसो में टू आ गया, यहाँ पर देखो, ठीक है। ये डुप्लीकेट विंडो क्रिएट हो जाती है। वापस हम फिर से दिखाते हैं, हाँ हमने न्यू विंडो पे क्लिक किया तो यहाँ पर देखो थ्री आ जाएगी। ये डुप्लीकेट विंडो क्रिएट होती जाएंगी, जितनी आपने क्रिएट करनी है आप उतनी क्रिएट कर सकते हो। तो यहाँ पर डुप्लीकेट विंडो अब आपने कितनी ले ली है आप देखना चाहते हो तो आप अरेंज पे क्लिक करोगे, अरेंज आल पे, तो ये जितनी भी डुप्लीकेट विंडो थी या कोई अनदर विंडो थी वो सारी यहाँ पर डिस्प्ले हो जाएंगी। मैं आपको थोड़ा सा जूम करके दिखाता हूँ। यहाँ पर अगर आप देखोगे, यहाँ पर एक्सेलनेट पीपीटी वन लिखा हुआ रेसो वन में, और ये है रेसो टू में नीचे खुली हुई है जो, और ये है रेसो थ्री में खुली हुई, ठीक है। आ, ये तीनों जो फाइल खुली है इनका सेम कंटेंट होगा, और अनदर फाइल हमारी यहाँ पर खुली हुई थी तो वो भी साथ में अरेंज हो गई है। अरेंज का मतलब ये होता है कि जितनी भी फाइल आपकी खुली होंगी वो सारी अरेंज हो जाएंगी, दिखने लग जाएंगी आपको सोर्ट के अंदर, ठीक है। किसी भी एक पे क्लिक करो, वापस आप फुल स्क्रीन पे आ जाओगे। केस्केड का मतलब ये होता है कि जो भी आपने स्लाइड्स ले रखी हैं वो ऐसे केस्केड में शो हो जाएंगी, ठीक है। ऐसे आप देखना चाहो कितनी फाइलें खुली हुई हैं तो आप ऐसे देख सकते हो। जिस भी फाइल पे क्लिक करोगे वही फाइल फ्रंट में आ जाएगी।
तो ये था आपका कैस्केड। नेक्स्ट ऑप्शन है move to split. Move to splits का मतलब क्या होता है, वैसे अगर मैं लास्ट किसी वर्जन की बात करूँ जैसे एम एस एक्सेल या पावर पॉइंट, वहाँ पर क्या होता था आपका डॉक्यूमेंट टू पार्ट्स में डिवाइड हो जाता था। तो यहाँ पर टू पार्ट्स में अगर आपको डिवाइड करना है, यहाँ प्रेजेंटेशन, प्रेजेंटेशन पे जैसे आप क्लिक, इस पे मूव पे आप क्लिक करोगे तो आप ध्यान देखना, मूव एंड स्प्लिट पे जैसे आप क्लिक करोगे तो आपका जो कर्सर है ऑटोमेटिकली यहाँ आ जाएगा। अभी आप ध्यान से देखना, जैसे हम क्लिक करेंगे यहाँ आएगा। वो ये कह रहा है कि यदि आपने इसको स्प्लिट करना है तो आप यहाँ से आप इसको जैसे ऐसे आप इसको स्प्लिट कर सकते हो और आप यहाँ इसको ऐसे स्प्लिट कर सकते हो, ठीक है। वो ये कहने की कोशिश करेगा आपको। चलो हम देखते हैं अभी क्या हमारा कर्सर यहाँ पर आएगा। तो जैसे हमने यहाँ पर क्लिक किया तो देखो कर्सर वहाँ चला गया, ठीक है। तो ये एक मिड पॉइंट होता है यहाँ पर, आप इस मिड पॉइंट से आप यहाँ पर इसको ऐसे कम ज़्यादा कर सकते हो, ठीक है। जैसे अब ये दो भागों में बट गया आपका एक तरह से, ठीक है। लेकिन अगर हम कंपेयर करें अनदर सॉफ्टवेयर से, जैसे एक्सेल या वर्ड से, उसकी तरह ये यहाँ पर वर्क नहीं कर रहा है, ठीक है। वहाँ पर आपका पूरा एक वर्क जो होता था, पेज जो होता था, वो टू पार्ट्स में डिवाइड हो जाता था। यहाँ पर ऐसा नहीं हो रहा। बस यहाँ पर ये आपको यहाँ लेके चला जाएगा कि आप यहाँ से आप इस पार्ट को इंक्रीज व डिक्रीज कर सकते हो और यहाँ पर ऐसे इंक्रीज डिक्रीज। ऐसा ज़रूरी नहीं है कि अब जब आप इस पर क्लिक करोगे तभी तभी आप इसको इंक्रीज डिक्रीज कर सकते हो। कभी भी आप चाहो तो यहाँ पर आप इसको ऐसे कम ज़्यादा कर सकते हो। बस वो हिंट दे रहा है कि यहाँ पर आप इसका मिड पॉइंट होता है। नेक्स्ट है स्विच विंडो। स्विच विंडो का मतलब ये होता है जितने भी आ, यहाँ पर टास्क बार में हमारी विंडो ओपन है, अभी दो दो ही हैं, एक दो और ले लेते हैं, दो तो नहीं है ज़्यादा है। हम यहाँ पर क्लिक करके, हाँ दो ही है, एक दो विंडो और ले लेते हैं। डुप्लीकेट पे हमने क्लिक किया तो थ्री विंडो आ गई हमारी। तो जैसे हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पर हमें शो होने लग जाएगा कि कितनी विंडो हमारी ओपन है। आप ध्यान दें जो भी आपने यहाँ पर लिया होगा वो सारी यहाँ पर रेसों में इस प्रकार आपकी शो होंगी। तो किसी भी विंडो पे आप क्लिक करते हो, जैसे मैंने टू पे क्लिक किया तो यहाँ पर टू खुल जाएगी। अगर आप वन पे क्लिक कर रहे हो तो वन खुल जाएगी, अगर आप किसी और विंडो पे क्लिक कर रहे हो तो वो वाली खुल जाएगी, ठीक है। देखो यहाँ से डुप्लीकेट विंडो लेते हैं हम। डुप्लीकेट विंडो इसलिए लेते हैं ताकि अगर आपको दो फाइलों, सेम फाइल को दो जगह चेक करना हो, कंपेयर करना हो तो आप कर सकते हो, ठीक है, इसलिए इसका यूज़ किया जाता है यहाँ पर। नेक्स्ट है हमारा मैक्रो। मैक्रो मैंने बताया था कि यहाँ पर नहीं चलेगा, इसके लिए मैं अलग से वीडियो बनाऊंगा जो डेवलपर टैब के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि किस प्रकार मैक्रो का यूज़ किया जाता है। देखो यहाँ पर अगर मैं मैक्रो लेता हूँ, अगर मैं कुछ बनाता भी हूँ, मैंने बी बी के नाम से क्रिएट किया, तो आपको ये विजुअल बेसिक की साइट पे, सॉरी पेज पे ले जाएगा, जो कि आपको यहाँ पर इसकी कोडिंग आएगी तो ही आप इसको रन कर पाओगे। तो मैं डेवलपर टैब में आपको बताऊंगा कि आप किस प्रकार मैक्रो का यूज़ करोगे या किस प्रकार आप डेवलपर टैब का यूज़ करोगे।
और इस वीडियो में हमने आपको बताया View tab के बारे में। आशा करते हैं कि हमारे द्वारा दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी होगी, आपको समझ में आई होगी। यदि हमारे द्वारा बनाई गई कोई भी वीडियो आपको अच्छी लगती है तो कमेंट करके ज़रूर बताएं कि हमारे द्वारा बनाई गई वीडियो आपको कैसे लगी। हो सके तो हमारी इस वीडियो को लाइक करें, हो सके तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करें। आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं किसी और वीडियो में। Thank you, धन्यवाद।